साथियों, बंगाल ने अतीत में भारत के समुरुद्ध ज्ञान विज्ञान को आगे भणाने में देश को नेतुर्ट्व दिया और ये गवरवपुन बात है, बंगाल एक भारत स्रेष्ट भारत की प्रिणा स्थली भी रहा है और कर्म स्थली भी रहा है। शताब्दी समारों में चर्चा के दोरान मैंने इस पर भी विस्तार चे अपनी बात रखी थी, आज जब भारत 21 सदी की नौलेज एकोनोमी बनाने की तरफ बढ़ रहा है, तब भी नजरे आप पर है, आप जैसे नवजवानों पर है, बंगाल की ज्यान संपदा पर है, बंग भारत के ज्यान और भारत के पहचान को विश्व के कोने कोने तक पहुंचाने में, विश्व भारती की बहुत बड़ी भूमी का है, इस वर्ष हम अपने आजादी के 75 वर्ष में प्रवेश कर रहे हैं, विश्व भारती के प्रतेग विद्यारती की तरफ से, देश को सबसे बड़ा उपभार होगा कि भारत की छबी को और निखारने के लिए हम सम मिल करके और विशेश करके मेरे नवजवान साथी जादा से जादा लोगों को जागुक करें। भारत जो है जो मानवता जो आत्मियता जो विश्व कल्यार की भावना हमारे रक्त के कनकन में है उसका अइसास बाकी देशों को कराने के पुरी मानव जाद को कराने के लिए विश्व भारती को देश की शिक्षा संस्ताओं का नेतृत्व करना चाहिए। मेरा आगर है अगले 25 वर्सों के विश्व भारती के विद्यारती मिलकर एक विजन डॉक्यूमेंट बनाए जब आजादी के 100 साल होंगे वर्स 2047 में जब भारत अपनी आजादी के 100 वर्स का समारों बनाएगा तब तक विश्व भारती के 25 सबसे बड़े लक्ष क्या होंगे यह इस विजन डॉक्यूमेंट में रखे जा सकते हैं आप अपने गुरुजनों के साथ चिंतन मनन करें लेकिन कोई न कोई लक्ष अवश्चताय करें आपने अपने खेत्र के अनेग गाउं को गोड लिया हुआ है क्या इसकी सुरुवात हर गाउं को आत्म निर्भर बनाने से हो सकती है पुझ्य बापू ग्राम राज्जी की जो बात करते थे ग्राम स्वराज की बात करते थे मेरे नौजवान साथियों गाउं के लोग वहां के सिल्पकार वहां के किसान इन्हें आप आत्म निर्भर बनाईये इनके उत्पादों को विश्व के बड़े बड़े बाजारों में पहुंचाने की कड़ी बनी है विश्व भारती तो बोलपूर जिले का मुल अधार है यहां के आर्थिक, भोतिक, सांस्कृतिक सभी गतिविजियों में विश्व भारती रचा बसा है एक जिवन तिकाई है यहां के लोगों को समाज को ससक्त करने के साथ ही आपको अपना बुरहत दाईत्व भी निभाना है आप अपने हर प्रयास में सफल हो, अपने संकल्पों को सिद्धी में बदले जिन उद्देशों को लेकर के विश्व भारती में कदम रखा था और जिन संसकारों और ग्यान की संपदा को लेकर आज जब आविश्व भारती से कदम दुनिया के दहलीच पर रख रहे हैं तब दुनिया आप से बहुत कुछ चाहती है, बहुत कुछ अपेच्छाएं रखती है और इस मिट्टी ने आपको समा रहा है, आपको समाला है और आपको विश्व की अपेच्छाओं को पूर्ण करने योग्य बनाया है मानव की अपेच्छाओं के पूर्ण करने योग्य बनाया है आप आत्मी स्वास से भरे हुए है आप संकल्पों के प्रति प्रतिबद्ध है आप संस्कारों से पुलकित हुई आपकी जबानी है ये आने वाली पीडियों को काम आएगी देश के काम आएगी इकीश्वी सधी में भारत अपना उचीत स्थान प्राप्त करे इसके लिए आपका सामर्द बहुत बढ़ी ताकत के रुप में उपरेगा ये पूरा विश्वास है और आपी के बीच में आपी का एक सही आती होने के नाते मैं आज इस गवरवपूर रिक्षण में अपने मानता हूँ और हम सब मिल करके इस गुर्देव टगोर ने जिस पवित्र मिट्टी विसे हम लोगों को सिक्षित किया है समस्कारित किया है हम सब मिलके आगे बढ़े यही मेरी आपको शुब कामना है